Hello guys, welcome back to my channel Pummy Beauty World. तो गाइस आज हम आपके साथ एक ऐसा हेयर कट शेयर करने जा रहे हैं जिससे आपके क्लाइंट के हेयर ज़्यादा कटेंगे भी नहीं और एक अच्छा सा हेयर कट भी हो जाएगा और आपका क्लाइंट भी सेटिस्फाई हो के जाएगा। जैसे मेरे क्लाइंट के हेयर्स काफ़ी लॉन्ग है, अब इनको चाहिए कि इनके केवल हल्के फुल्के रफ हेयर्स रिमूव हो जाएँ और एक अच्छी सी शेप भी आ जाए, क्योंकि आफ्टर मैरिज कई बार क्या होता है, लड़कियां बोलती हैं कि नहीं हमें ज़्यादा हेयर्स नहीं कटवाने, हमारे हस्बैंड अलाउड नहीं करते, हमारी सास अलाउड नहीं करती। तो ऐसे में क्या होता है, गर्ल्स को या बहुओं को सोच के काम करवाना पड़ता है, किसी के पेरेंट्स अलाउड नहीं करते और किसी को अपने हेयर्स ज़्यादा कट करवाने भी नहीं होते। तो आप ऐसे में क्लाइंट से ज़रूर पूछ लें उन्हें कितने हेयर कट करवाने हैं। तो सबसे पहले हमने सेंटर में से हेयर्स लिए हैं और क्लाइंट से पूछ लिया है कि इतने हेयर कट कर दें या नहीं। अगर आप क्लाइंट से बिना पूछे हेयर कट कर देंगे तो ऐसे में क्लाइंट बाद में बोलता है कि आपने ज़्यादा हेयर कट कर दिए, तो आप लगा तो नहीं सकते ना। अब हमने जो हेयर की गाइडलाइन क्रिएट की है उस हिसाब से कुछ और सेक्शन लिया है, फिंगर में फंसाकर उस गाइडलाइन के अकॉर्डिंग हेयर को फिर से कट कर दिया है। जहाँ का हेयर्स है आपने वहीं पर ले जाकर ही हेयर कट करना है। अगर आप सीधा ले जाकर नीचे हेयर कट कर देंगे तो आपके क्लाइंट के हेयर्स में बिल्कुल भी कोई शेप नहीं आएगी, वह सीधा स्ट्रेट हेयर कट ही हो जाएगा। अब जो इनके हेयर्स बाजू के पास है उनकी भी डायरेक्शन हमने जैसे वहाँ पर जहाँ का हेयर्स है वहीं ले जाकर हेयर को कट करते जाना है। अब हम आ गए हैं दूसरी साइड, दूसरी साइड भी हमने सेक्शन को लिया है, अच्छे से कॉम में कॉमिंग की है और गाइडलाइन हमने सेंटर से ले ली है। प्रॉपर तरीके से फिंगर में फंसाते हुए आपने हेयर कट करना है। गाइज आपकी होल्डिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। जब भी आप किसी का हेयर कट करते हैं तो आपने क्लाइंट को बोलना है हेयर वॉश करके आएँ और आपने उसके बाद अच्छे से स्प्रे कर लेना है हेयर्स पर, यानी हेयर्स को वेट करके ही हेयर्स को कट करना है, टेंगल फ्री कर लेना है ताकि ईजिली हेयर कट हो जाए। ऐसा नहीं कि आप हेयर कट कर रहे हैं और हेयर उलझ रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर आपका क्लाइंट हेयर वॉश नहीं करके आता तो आप हेयर वॉश अपने पार्लर में करवाएं, उसके बाद कंडीशनर का यूज़ करें, देन सीरम लगाकर अगर आपको लगता है किसी के बाल बहुत ज़्यादा फ्रीजी हैं तब हेयर कट करें, तब ईजिली हेयर कट हो जाएगा। अब देखिए इनके बैक साइड के हेयर्स कट हो गए हैं, पर हमने इनके फ्रंट में ईयर टू ईयर पार्टिंग की थी, तो आगे के हेयर्स को कट करने के लिए पीछे से हमने गाइडलाइन ली है और गाइडलाइन के अकॉर्डिंग हम आगे के हेयर्स आगे की साइड ही कट करेंगे, पीछे ले जाकर बिल्कुल नहीं कट करना, अदरवाइज शेप प्रॉपर तरीके से नहीं आ पाएगी। अब पीछे से गाइडलाइन ले ली है, उसके अकॉर्डिंग हमने हेयर्स को कट कर दिया है। देखिए कितने कम हेयर कट कर हो रहे हैं मेरे क्लाइंट के, बिल्कुल भी ज़्यादा हेयर कट नहीं हुए इस हेयर कट में और बहुत अच्छी एक लुक भी आ जाती है इन हेयर्स को अगर हम इस टाइप का हेयर कट करते हैं। अगर आपके भी काफ़ी लॉन्ग हेयर्स हैं तो आप इस तरीके से घर बैठे हेयर कट कर सकते हैं। अगर आपके क्लाइंट को डीप यू चाहिए, जैसे मैंने तो लाइट यू बनाया है, अगर डीप यू चाहिए तो आप सारे के सारे हेयर्स फ्रंट पर हेयर कट करें, उससे ईजिली डीप यू बन जाता है। और गाइज मेरे चैनल पर काफ़ी सारी वीडियो आपको हेयर कटिंग से रिलेटेड मिल जाएंगी, जैसे straight hair cut, laser hair cut, step with laser hair cut. तो प्लीज़ एक बार चैनल विजिट को विजिट करें। अगर आपको मेरे चैनल की video useful, interesting and knowledgeful लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।
साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। प्रॉपर कट हो चुका है। अब फिंगर्स में सारे हेयर्स को मिला मिलाकर जितने भी एक्स्ट्रा छोटे मोटे हेयर्स निकले हैं उन्हें भी कट कर रही हूँ ताकि अनइवन हेयर कट ना लगे। उसके बाद हमने इनके बालों में कर दिया था ब्लो ड्रायर। फाइनल लुक इनका ये आया था। काफ़ी हैप्पी थी मेरी क्लाइंट। तो गाइज़ अगर आपको भी यह हेयर कट अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड चैनल पर कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहेंगे। तो मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care, bye bye, thanks for watching.